प्रथम उप्चार वो प्रथम उप्चार पेटी के बारे में आज हम जानकरी प्राप्त करने वाले हैं आईए जानते हैं प्रथम उप्चार का मतलब क्या है किसी भी बिमारी चोट या दुरगट न होने पर चिकिट सक या अम्बिलन्स आने के पहले जो राहत कार्य किया जाता है उसे प्रथम उप्चार कहते है प्रथों उपचार में उपयोग किये जाने वाले साधन या सामगरी इसको हम जो पेटी में रखते है उस पेटी को प्रथों उपचार पेटी कहा जाता है प्राथमिक उपचार के उद्देश कौन कौन से है 1. जीवन सवरक्षन दो, स्लिती को अधिव खराब होने से बचाना और तीन, रोग मुक्त होने में सहायता करना या प्रात्मिक उप्चार के मुख्व उद्देश्य है प्रात्मिक उप्चार के सिधानत के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे गायल व्यक्ति को जल्द से जल्द प्रात्मिक शिकित्सा देना, केवल आवश्यक प्रात्मिक शिकित्सा ही देना यदि रक्तस्त्राव है तो उस पर नियंतरन स्थापित करना या प्रात्म उप्चार करने वाला के कार्या है उसी के साथ स्वसन और परिशंचरण को सही करना व्यक्ति को सद्मा लगने से बचाना यदि उसे सद्मा लगा है तो सद्मे से बाहर लाना हड़ी तूटने या जोडने के हालत में प्रभाविक शित्रों को हिलने न देना गाहल व्यक्ति को जल ठीक होने का आश्वासन देना और उसका होसला बढ़ाना प्रात्मिक उप्चार सुरू करने से पहले हमें उसकी फॉर्स्टेड एबिसी जाननी जरूरी है ए एरिवे या जिवन के रक्षा समद्दित है किसी की प्राणों को वचाने के लिए जानना अवश्चक है कि उसके स्वासन मार्ग में कोई अवरोत तो नहीं है अब हम आगे जाएंगे बी बी का मतलब होता है ब्रीधिंग सास लेना वायू मार्ग जाचने के बाद हमें यह देखना चाहिए कि मरीज सचित अवस्था में है या नहीं मरीज को स्वास लेने में कोई तकलिफ ना हो उसकी व्यवस्था प्रतम अपचारक ने करनी चाहिए C Circulation अंत में हमें यह देखना चाहिए कि मरीज के खून का परिसंचरन हो रहा है या नहीं इसके लिए मरीज की नारी का प्रिक्शन करना चाहिए यानि पल्स चेक करने चाहिए अब हम जानते है प्रतम अपचार पेटी में कुछ रहने वाली सामगरी के बारे में पहली है रूई प्रत्रम उपचार के समय जो व्यक्ति प्रत्रम उपचार करता है उसके पास रुई का होना बहुत ज़रूरी है अकास्मात के समय यदि कहीं कट फट गया हो तो उस जगब पर वह रख कर खून को रोक सकता है यहां medicated रुई होनी चाहिए पट्टी, बैंडेज, बैंडेज दो प्रकार के होते, क्रैप बैंडेज और कॉटन बैंडेज इस बैंडेज का उप्योग यानि इस पट्टी का उप्योग कटे हुए स्थान को रक्तस्त्राव रोकने के लिए होता है साथ ही में हम देख सकते हैं चितर में medicated tape, कैची, hand gloss, mask, thermometer और hand sanitizer का प्रत्व अप्चार पिटी में होना बहुत ही आवश्यक है तो इसी प्रकार हमने आज थोड़े में जानकारी ली कि प्रत्व अप्चार क्या है और प्रत्व अप्चार पिटी का में क्या होना चाहिए को आप अवश्य ही सब्सक्राइब करें और स्काउटिंग से जुड़ी सभी जानकारिया प्राप्त करें